दोस्तों, क्या आपके फ़ोन में या आपके message में आपके पास कोई भी OTP आपको रिसीव नहीं हो रहा है? यानी कि कहीं से भी आपके message में या आपके मोबाइल नंबर पर OTP आना होता है और आपका OTP आपको नहीं मिल रहा है, तो आखिरकार ये प्रॉब्लम आप कैसे सॉल्व करेंगे वही आपके साथ शेयर करेंगे कि आखिरकार अगर आपके पास OTP नहीं आता है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे हम यहाँ पर कल अपने जियो मार्ट एप्लीकेशन को लॉगिन कर रहे थे, वहाँ पर देख सकते हैं कि OTP आना था बट OTP हमें रिसीव नहीं हो रहा था। फिर मैंने क्या किया, तब हमारे पास ये जियो मार्ट की तरफ से हमारे पास ये OTP आ गया और फिर मैंने अपना जियो मार्ट का जो एप्लीकेशन है उस पर मैंने अकाउंट बना लिया। तो आखिरकार अगर आपके पास कोई भी OTP आपको रिसीव नहीं होता है या आपको कोई मैसेज सेंड करता है, आपको मैसेज रिसीव नहीं होता है, तो आखिरकार करना क्या होगा? तो सबसे पहले यहाँ से बैक आ जाइए। बैक आने के बाद अगर आपका यहाँ पर सैमसंग का फ़ोन है तो आपको जाना होगा गैलेक्सी में और अपने मैसेज एप्लीकेशन को अपडेट कर लेना है। अगर आपका रेडमी का, रियलमी का फ़ोन है तो जाना होगा प्ले स्टोर में, वहाँ पर सर्च करना होगा गूगल मैसेज, तो आपका जो मैसेज एप्लीकेशन होगा वो आ जाएगा और अपने गूगल मैसेज एप्लीकेशन को अपडेट कर लीजिए। हमारे कहने का मतलब है कि आपका जो भी ये एप्लीकेशन है मैसेज का वो आपको अपडेट करना होगा लेटेस्ट वर्जन में। इतना काम करने के बाद फिर आपको जाना होगा मोबाइल फ़ोन के, आपको यहाँ पर सेटिंग में, सेटिंग में जाने के बाद सर्च बार पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको सर्च करना होगा रीसेट। जैसे आप पर सर्च करेंगे रीसेट तो आपके सामने आ जाएगा रीसेट ऑल सेटिंग। आपको यहाँ पर रीसेट ऑल सेटिंग पर क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने यहाँ पर मिलेगा रीसेट ऑल सेटिंग, आपको इस पर टच करना है। इस पर टच करने के बाद रीसेट सेटिंग पर क्लिक करना है। उसके बाद जो भी आपका लॉक होगा अपना लॉक आपको यहाँ पर डाल देना है। जैसे आप यहाँ पर लॉक डाल देंगे फिर आपको रीसेट पर क्लिक कर देना है और यहाँ से बैक आ जाना है। इतना काम करने से आपका सारा का सारा रीसेट हो जाएगा सेटिंग और यहाँ से आपका डेटा कुछ भी डिलीट नहीं होगा, ना आपका फोटो और ना आपका वीडियो। तो यहाँ से आपका सारा सेटिंग रीसेट हो जाता है। जैसा आप नया फ़ोन लाते हैं उसी तरीके से आपका सारा सेटिंग हो जाता है। हो सकता है कि आपने मैसेज में कोई भी सेटिंग किया होगा तो वो आपका सेटिंग हट जाएगा और आपके मैसेज आना इस यानी कि शुरू हो जाएंगे और OTP आना मिलना स्टार्ट हो जाएगा। अगर फिर भी नहीं आता है तो आपको अपने मैसेज पर लॉन्ग प्रेस करना है। उसके बाद आई बटन पर क्लिक करना है। आई बटन पर क्लिक करने के बाद इस तरीके से पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपको थोड़ा सा नीचे आना होगा, यहाँ पर मिलेगा स्टोरेज, आपको स्टोरेज पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लियर चेस पर क्लिक करना है, क्लियर डेटा मिल जाएगा, इस पर क्लिक करिए, ओके कर दीजिए। इतना काम करने के बाद यहाँ से आपके मैसेज भी डिलीट नहीं होंगे। अब यहाँ से बैक आ जाइए। एक बार अपने फ़ोन को आप स्विच ऑफ करेंगे यानी कि पावर ऑफ करेंगे। ऑफ करने के बाद फिर आपको अपने फ़ोन को ऑन कर लेना है। जैसे आप अपने फ़ोन को ऑन करेंगे फिर आपको देखने को मिलेगा कि आपके पास जो भी मैसेज आपको आना है वो आपका सारा का सारा मैसेज आपको रिसीव होना स्टार्ट हो जाएगा। सारे के सारे मैसेज आपको मिलना स्टार्ट हो जाएंगे, सारे के सारे OTP आपके पास आना स्टार्ट हो जाएंगे। तो ये वो प्रोसेस है जिसे आपको अप्लाई करना है और आपका मैसेज का OTP अगर रिसीव नहीं होता है तो सारी प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इस वीडियो के लिए इतना।